ovulation कितने दिन तक होता है, क्या आपको पता है? अगर नहीं पता तो समझें, क्योंकि अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, आपने ये वीडियो देखने के लिए खोला है तो आप कुछ जानकारी लेकर जाएं कि ovulation कितने दिन तक होता है, इस समय हंड्रेड परसेंट प्रेग्नेंट कैसे बन सकते हैं, क्या तरीका है जो अब तक नहीं जानते थे। और ये जानकारी का अभाव आपको बहुत सारे पचड़े में डाल देता है। आप इलाज कराते रहते हैं, आप समय पर बात करते रहते हैं, स्ट्रेस बढ़ाते रहते हैं और परेशान होते हैं। स्वागत है आप सभी का youtube saheli channel में। और आज हम समझेंगे कि ovulation कितने दिन तक होता है और प्रेग्नेंट होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस किस दिन और किस तरीके से होते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगी कि एक महिला के शरीर में एक बार जब स्पर्म एंटर करते हैं तो वो चार से पाँच दिन तक जिंदा रह सकते हैं। चार से पाँच दिन अगर स्पर्म आपकी बॉडी में जिंदा है और इस दौरान अगर आप ओव्यूलेट करती हैं तो एग फर्टिलाइज हो सकता है और प्रेगनेंसी रुक सकती है। तो जब भी आपका फर्टाइल डिस्चार्ज यानी कि ओव्यूलेशन सिम्टम्स, पेट में भारीपन होना, ब्रेस्ट में टेंडरनेस फील होना या ट्रांसपेरेंट सा डिस्चार्ज आपको चालू होता है, तो बहुत सारे कमेंट्स थे, इतने सारे कमेंट्स इतने टाइम से पूछे जा रहे हैं कि हमको डिस्चार्ज जब चालू हो जाता है उसके कितने देर में ovulation होता है। क्वांटिफाई एग्जैक्टली नहीं कर सकते आप और ना मैं, क्योंकि ये बहुत ही बारीक, बहुत ही महीन प्रोसीजर है और इसको हम एकदम से एग्जैक्टली नहीं समझ सकते। लेकिन जब आपका ओव्यूलेशन प्रोसेस स्टार्ट होता है दो चार घंटों से लगाकर अगले अड़तालीस घंटे के दौरान कभी भी ovulation हो सकता है। पीरियड साइकिल के अकॉर्डिंग आप हमारे वीडियोस को देखें कि ovulation का एग्जैक्ट टाइम छोटी पीरियड साइकिल, बड़ी पीरियड साइकिल के अकॉर्डिंग क्या होता है, तो आपको एग्जैक्टली अंदाज़ा लग जाएगा आपकी उस दिन का। और जब आपके ओव्यूलेशन सिम्टम स्टार्ट होते हैं तो अगले दो दिन के अंदर ovulation होने की पूरी संभावना होती है। ये और कुछ नहीं, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन का एक सर्ज होता है जो आपको लक्षण देता है और संकेत देता है कि yes, now your body is ready to conceive. तो ऐसे में अगर पाँच दिन पहले भी, चार या पाँच दिन पहले भी संपर्क हुआ है, स्पर्म बॉडी में है, तो प्रेग्नेंट होने के फेयर चांसेस होते हैं। तो मैं आपको ये सलाह दूंगी कि अल्टरनेट डेज, एक दिन दो दिन के गैप से कॉन्टैक्ट रखना आपके लिए बिल्कुल वाइज होगा अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं नेचुरली। लेकिन इस फाइव प्लस टू यानी कि इस सेवन डेज के विंडो में आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। शक्कर और कैफीन रोक दें। इस दौरान आपको सफ़ेद शक्कर, उससे बनी चीज़ें, उससे बने फूड और कैफीन रोक देना चाहिए, क्योंकि अगर आपकी साइकिल इरेगुलर है, छोटे-मोटे कुछ कॉम्प्लिकेशन आपको रहे हैं, तो ये उसकी ग्रेविटी को बढ़ा सकते हैं और ovulation को बिगाड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखें, स्ट्रेस से बचें, बहुत ही पॉजिटिव रहें, क्योंकि पॉजिटिविटी जब आपके अंदर से आती है, आपके मन के अंदर होती है, तब धीरे धीरे करके आपके हॉर्मोन्स में भी सुधार होने लगता है, क्योंकि सारी चीज़ें ऑपरेट ब्रेन से होती हैं। हाइपोथैलेमस बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, तो स्ट्रेस फ्री रहना, खाने में प्राकृतिक चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना, एंटी इन्फ्लामेटरी फूड लेना बहुत हेल्दी रहेगा। और इस स्टेज में आप बहुत केयरफुल रहें, कांटेक्ट में रहें, प्रेगनेंसी बहुत ईजी होगी। लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम है यूट्रस, ओवरीज, हार्मोन से रिगार्डिंग, तो आप हमारे बाकी वीडियोस ज़रूर देखें। आशा करती हूँ कि 900 प्लस वीडियोस में से आपकी समस्या के लिए भी कोई वीडियो ज़रूर होगा और आपको पूरा सटीक समाधान मिलेगा। Thanks for watching, stay tuned with us.